दोस्तों आज की ये वीडियो काफी important है आज की इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं किस तरीके से आप Google Pay पे अपना account बना सकते हैं सबसे पहले आपको Play Store को open करके यहाँ पे साच करना होगा Google पे दोस्तों इस application की link आपको वीडियो की नहीं के description में मिल जाएगी वहां से किलिक करके भी आप इस application को install कर सकते हैं यहाँ पर आपको install बटन दवा देना है और यहाँ पर कुछ second या कुछ इसा interface आएगा अब धान दीजे यहाँ पर लिखाएगा welcome to Google पे enter your mobile number अपको यहाँ पर आपको आपको आपका bank account में connected है ठीक है वही दालिएगा जिससे आने वारे टाइम में आपको कोई भी पॉबलम नहीं आएगी जिससे आप बड़ी असनी से अपना bank account भी connect कर सकते हैं इसलिए मैं आपको आपका bank account में number add है वही नमबर है आप डालिएगा चलिए मैं आपना number डाल देता हूं यह मैंने आपना number डाल दिय उसके बाद आपको next पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर simple यहाँ पर आपको बोले का choice your account तो आपको जो भी account हो यहाँ स्लेट कर सकते हैं ठीक है आपको gmail वागी डाला होगा इसलिए automatic जाएगा उसका simple आपको active and continue पर क्लिक करना है जब क्लिक करेंगे तो हाँ आपको आपको मॉवाइल में एक message आएगा और यह automatic यहाँ ले लेगा तो यहाँ आपन कुछ check and wait करेंगे दोस्तों OTP आच चुका है simple आपका मॉवाइल अब दोस्तों हुआ क्या आपका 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 बन चुका है आप इसमें bank account कैसे connect करते हैं दोस्तों Google पे अपना account बना simple है लेकिन आप bank account connect करने के लिए आपको करना क्या होता है दहन दीजिए अगर आप देखेंगे तो इससे identifying sorry में ऊपर की side अपको एक गोल जोगोल आपका प्रोफाल पाइस तो आपको यहां पर click करना होता है यहां उन convenience ऑपने यांँ पर आपको यहां पर click कर देते हैं तो on है select your bank दोस्ता को बताना चाहूंगा जो भी बेंग आपका है जिस भी बेंग में आपका अकाउंट है उस बेंग को आपको आपको है स्लेट करना हो बचली वह बेंग आप देख लीजेगा तो जो मेरा बेंग के वह पंजाब नेशनल बेंग है मैं यह आप स्लेट कर लेता हू select करने के बद यहां पर आएगा select the sim link to दोस्ता को बताना चाहूंगा जो भी आपका bank account है और जो भी आपके bank account में जो number registered है उसी number पर आपको sim 2 पर click करना है मतलब कि अगर आपके mobile में दो sim लगी हुई है तो आपका जो भी sim पर आपका bank account मतलब जो bank में number registered है उस पर click करके आपको continue पर click करना है और यहां पर आपको कुछ minute यह कुछ second wait करना होगा यहां पर लिखा रहा verify mobile number तो आप देख पाएंगे कुछ second है wait करेंगे यहां दोस्तों आप देख पाएंगे यहां पर आचुका है Punjab National bank और यहां पर simple आपको automatic ही ले लेगा आपके number से आपको continue पर click करेंगे यहां आएगा bank account और यहां पर थोजी processing चलेगी तो आपको कुछ second wait करना होगा तो आप देख पाएंगे bank account added तो यहां ऐसा आएगा आप simple आप देख पाएंगे कि आपका जो है ऐसा हो चुका है आप simple आपको active पर click कर देना है यह active पर click करेंगे तो आपके सामने ऐसा interface आजाता है दोस्तों आपको बताना चाहूंगा जहां आपन bank account को connect करते हैं वो अपने mobile नमर से link होता है मतलब कि जो नमर अपन यहां पर account बनाते हैं वही नमर अगर अगर अपना bank account में registered है तो हां automatic bank account link हो ज करते हैं तो बहां अपना UPI pin होता है वो ही UPI pin यहां पर काम करता है तो यहां आपको फिर से अपना कोई भी new UPI pin नहीं बयाना होता है ना आपको अपने card की डिटल भरना होती है अगल दोस्तों आप फरस्ट ताइम गूगूल पर login कर रहे हैं और आपका कोई भी application नहीं है अपने अपने Trinity इस्तिमाल का रहा है और नहीं आपने कोई अदर Amazingter इस्तिमाल कराई है तो आपके सामने करना क्या होता है यहां पर अध्या इस्तिमाल करना क्या होता है आपके काट की जो रेट रह तितें अगर अगर आपको पहले से कोई अप्लिकाइशन कर रहे हैं फोन पे वगेर आगा तो आपको कोई भी यूपाइप नहीं बायाना होगा वह यूपाइप आपका यहां पे काम करेगा इस तरीके से आप गूगल पे में अपना अकाउंट बैंग अकाउन को लिंक कर सकते हैं अ अगर कोई सब्सक्राइब करके बेल आइकों जिवू दमाएं तकि अन्ने वाल टाइम में आपको ऐसी है कैसारी जूश्कूल मिटों देने को मिलतीन है अगर कोई सवाल है तो में करेवेंट जिवू कीजेगा हम करेवेंट के मात नम्स है आपको इस लाइक जिवू देंग